स्टूडेंट्स, मैं Amar nath jha आपके समक्ष कक्षा नौवीं का गणित का वर्कशीट संख्या सैंतीस लेकर के उपस्थित हूँ। यह दिनांक 4 अक्टूबर 2021 के लिए है। हमारा आज का टॉपिक है आंकड़ों का संग्रह। ये अब हमारा सिलेबस का समापन की तरफ चल रहा है, यानी चैप्टर नंबर 14 की तरफ चल रहे हैं। आंकड़ों का संग्रह। बच्चों, आपने अपने कक्षा में अपने शिक्षक को रजिस्टर पर प्रतिदिन विद्यार्थियों की उपस्थित अंकित करते या प्रत्येक टेस्ट या परीक्षा के बाद आपके द्वारा प्राप्त अंकों को अंकित करते हुए देख अवश्य देखे होंगे। इसी प्रकार आपने क्रिकेट के स्कोर स्कोर बोर्ड को भी अवश्य देखा होगा। ऐसा ही स्कोर बोर्ड यहाँ भी दर्शाया गया है, या जैसे गेंदबाज का नाम है ए बी सी डी, दस ओवर दो मेडन चालीस रन तीन विकेट, बी ने दस ओवर एक मेडन तीस रन दो विकेट, सी का दस ओवर दो मेडन बीस रन एक विकेट, डी का दस ओवर एक मेडन पचास रन चार विकेट। आप जानते हैं कि खेल में कौन जीता या कौन हारा, केवल यही सूचना स्कोर बोर्ड पर अंकित नहीं की जाती है। सिर्फ इतना ही नहीं किया जाता है जो कि कौन जीता कौन हारा। स्कोर बोर्ड से आप खेल में के बारे में कुछ और अति उपयोगी सूचनाएँ भी प्राप्त कर लेते हैं जो उतने ही महत्वपूर्ण होती है। उदाहरणार्थ आप यह ज्ञात कर सकते हैं कि सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी ने कितना समय लिया, कितने गेंदों का सामना किया। प्रतिदिन हमें तथ्यों, संख्यात्मक अंकों, सारणियों, आलेखों आदि के रूप में विभिन्न प्रकार की सूचनाएँ देखने को मिलते रहती है। अब आंकड़ा कहते किसको है? किसी निश्चित उद्देश्य के लिए एक निश्चित उद्देश्य से एकत्रित किए गए इन तथ्यों या अंकों को जो संख्यात्मक या अन्य रूप में हो सकते हैं, आंकड़े कहलाता है। या अर्थात आंकड़े संख्या के वे संग्रह हैं जो कुछ सूचनाएँ देने के लिए एकत्रित किए जाते हैं। अर्थपूर्ण सूचनाएँ उपलब्ध करने से संबंधित अध्ययन गणित के जिस शाखा में किया जाता है उसको सांख्यिकी कहते हैं। यानी आंकड़े किसको कहेंगे? वह आंकड़े वो होता है वे संग्रह जो सूचना देने के लिए एकत्रित किए जाते हैं, संग्रह किए करके एकत्रित किए जाते हैं। और अर्थपूर्ण सूचना उपलब्ध करने से संबंधित अध्ययन गणित के जिस शाखा में किया जाता है उसे सांख्यिकी कहते हैं। अपने दैनिक जीवन में अनेक संख्याएँ, आकृतियाँ, नाम इत्यादि से संबंधित अनेक प्रकार की सारणियाँ आपने देखी होंगी। हमें ये आंकड़े उपलब्ध कराते हैं। अब आंकड़े को और भी समझ बेहतर बनाने के लिए कुछ और क्रियाकलाप करते हैं। अपनी कक्षा के किन्हीं 20 विद्यार्थियों की लंबाई के आंकड़े संग्रह करके एक तालिका बनाइए। तो यहाँ विद्यार्थी का नाम और लंबाई लिखिए। दूसरा है, अपनी कक्षा में पिछले एक सप्ताह में अनुपस्थित रहे विद्यार्थियों की संख्या के आंकड़े संग्रह करके तालिका बनाइए। तो ये दूसरा आंकड़ा जो हो गया, यहाँ यहाँ पे आप अपने हिसाब से सबको चेक करेंगे कितनी लंबाई है, आप सबका या तो देखेंगे या फिर नापेंगे। और यहाँ पे आप टीचर के रजिस्टर से या मॉनिटर डायरी से इससे हेल्प ले सकते हैं। तो अलग अलग तरह के आंकड़े हो गए। ये कहता है एक निश्चित उद्देश्य रखकर सूचनाओं को एकत्रित किया जाता है। इस प्रकार एकत्रित मतलब किए गए आंकड़े को प्राथमिक आंकड़ा कहते हैं। यदि आप स्वयं खुद करते, आपको लंबाई मापना है तो आप खुद उसको दिमाग में रख करके सबकी लंबाई मापेंगे। यदि खुद स्वयं किया जाता है किसी काम को, किसी आंकड़े को, किसी निश्चित उद्देश्य के लिए यदि आप खुद सूचनाएँ एकत्रित करते हैं तो वो कहलाता है प्राथमिक आंकड़ा। दूसरे में विद्यालय में उपलब्ध रिकॉर्ड जिनमें यह सूचना पहले से ही एकत्रित है, या तो मॉनिटर डायरी में होगा या टीचर अटेंडेंस रजिस्टर में होगा, तो ये वहाँ से आप लेते हैं। तो वो उस उद्देश्य के लिए नहीं था, किसी और उद्देश्य के लिए था। दूसरे क्रियाकलाप में आप सूचनाएँ अपने विद्यालय में उपलब्ध रिकॉर्ड जिसमें कुछ सूचना पहले से ही एकत्रित है से प्राप्त कर सकते, ऐसे आंकड़ों को गौण आंकड़े कहते हैं। यानी प्राथमिक आंकड़ा खुद आप इकट्ठा करते हैं, दूसरा किस गौण आंकड़ा उसको कहेंगे जो आप किसी रिकॉर्ड की सहायता से कहीं ना कहीं देख करके उससे हेल्प लेकर के आप इकट्ठा करते हैं, तो वो गौण आंकड़ा कहलाया। अब स्वयं प्रयास कीजिए के अंतर्गत दिया गया है, उन आंकड़े के दो उदाहरण दीजिए जिसे आप दैनिक जीवन में एकत्रित कर सकते हैं। आप अपने दिन का एक्टिविटी का चार्ट बना लें, तो ये सूचनाएँ मतलब कितने घंटे पढ़ाई किए, आज कितने घंटे खेले, तो एक दिन का आप सूचना एकत्रित कर सकते हैं। दूसरा, आप जो है स्कूल में कितने घंटे कौन सा पीरियड पढ़ाई चला, कितने टॉपिक आप सम, सुलझे समझ पाए, उसके लिए बना सकते हैं। या आप अपनी गली में एक गली के परिवारों में कितने परिवार में कितने बच्चे स्कूल जाते हैं, तो वो आप डोर टू डोर जा कर के सर्वे कर सकते हैं। तो ये आप इस तरह के आंकड़े एकत्रित कर सकते हैं। कितने किराएदार हैं, कितने मकान मालिक रहते हैं, तो ये आप खुद इकट्ठा कर सकते हैं। अब दूसरा दिया हुआ, नीचे दिए गए आंकड़ों में प्राथमिक और गौण आंकड़ों को वर्गीकृत कीजिए। तो प्राथमिक आंकड़ा खुद इकट्ठा करना है, दू-, दूसरा गौण आंकड़ा कहीं ना कहीं रिकॉर्ड पहले से उपस्थित है वो देखें। कक्षा नौ के दस विद्यार्थियों के जूतों का माप ये आपको मापना पड़ेगा, तो ये प्राथमिक हो गया, यानी प्राथमिक आंकड़ा। कि आप अपने किन्हीं बीस मित्रों के रक्त समूह, तो रक्त समूह पहले से उसको जांच, आप तो जांचेंगे नहीं, तो ये पहले से कहीं ना कहीं उससे आप पता करेंगे या उसके रिकॉर्ड में होगा, तो ये आप गौण आंकड़ा इसको कह सकते हैं। आपके कक्षा में मित्र के परिवारों के सदस्यों की संख्या, ये प्राथमिक आंकड़ा। गणित की परीक्षा में तीस विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त किए गए अंक, ये गौण आंकड़ा कहलाएगा कहीं ना कहीं। अ, वन महोत्सव के दौरान सौ विद्यालयों द्वारा लगाए गए पौधों की संख्या, ये गौण आंकड़ा हो गया। ठीक है, ये था आज का वर्कशीट। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।